चट महा पर्व खत्म होते ही अपराधियों के होसले एक बार फिर से बुलन नजर आए बिहार के लखी सराय से दिल दहला देने वाली घटना सामने आई अर्ग देकर लोट रहे एक परिवार पर बेखोफ अपराधियों ने ताबर तोड पाइरिंग की इस घटना में एक परिवार के छे लोग घायल हुए वही दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई वारदात की तस्वीरे इतनी भयावा है कि हम आपको दिखा नहीं सकते इस पूरे घटना पर गायल परिवार के परिजन का क्या कहना है सुनिए करे दोनों नाम को ये हैं मार दल को कहा हम दोनों देखो शाय का इसाल के लप्ला सुन अना पुलिस हैप आता यह मढा दुश्माना हैं हम आप यह को हले बाबाब ऑन हम नहीं देख प्त्र अमने में कायते हैं मंदिरे में दुर्गा मंदिर्वा कूजे के रही और इतको यह वह इस मामले पर जाज के लिए पहुंचे एस पी ने क्या कहा वो सुनाते हैं पंजाबी महला में ये गटना गटी है एक ही परिवार के छे साथ व्यक्ती छट गाट से लौट रहे थे अब उसके घर ही के पास गोली मारने की गटना हुई है गोली मारने की गटना आसीश चौदरी जो उसके घर के सामने का लड़का है उसके दुआरा किया गया है इसमें फुल छे लोगों को गोली लगी है जिसमें दो किमिट्टी हो चुती है तीन गंभीर रूप से घायल हैं जिसको पीम्टी अच रेफर किया गया है और एक काईलाज यहां पर चल रहा है घटना का कारण यह है कि बिगत दो तीन बर्सों से आसीस चौधरी का संबन्द मृतक पक्ष के लड़की से था जिसमें आसीस चौधरी लड़की से साधी करना चाहता था परिवार वाले तयार नहीं हुए यह लंबे समय से विवाद चल रहा है जैसे कि अभी जानकारी मिली है कि लगवग 10 दिन पहले भी आपस में विवाद हुआ था और यह सुबह यह घटना आसीस चौधरी के द्वारा आक प्रोस में किया गया बतादे की मामला पूरी तरीके से प्रेम प्रसंग बताया गया है जहां लड़की की परिवार वालों की द्वारा शादी से इंकार करने पर लड़के ने जिसका नाम आशीश बताया जा रहा है उसने इस घटना को अंजाम दिया है घटना को अंजाम देने वाला पड़ोसी है जिसका नाम आशीश चौधरी है लगभग दस दिन पहले आपस में विवाद हुआ और अब पुलिस इस पूरे मामले पर लगतार जाज कर रही है रोहित सिंग के साथ लखी सराय से बिनोद गुपता के रिपोर्ट बिहार तक